फाइनली अपने subscriber ओं को, अपने फॉलोवर्स को, अपने चहीतों को इतना इंतज़ार करवाने के बाद हमारी मैडम ने छः तारीख का जो उनका एनिवर्सरी डेट था उसको ग्यारह तारीख में एडिटिंग करके अपलोड कर ही दिया, जिससे कि व्यूवर्स इनके खुश हो जाएं। आइए करते हैं उनके इस लेटेस्ट व्लॉग का review. Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगूंगी क्योंकि मैंने तीन दिन हो गए आज video नहीं अपलोड किया है, क्योंकि तबीयत ठीक नहीं थी और कुछ और भी रीज़न थे जो वक्त आएंगे तब मैं आपको बताऊँगी कि मैं video क्यों नहीं अपलोड कर पाई थी। आइए तो video शुरू करते हैं। एज़ यूजुअल जिन चीज़ों के लिए मना करते हैं या लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं उन्हीं चीज़ों से हमारी डब्बा मैडम अपना व्लॉग शुरू करती हैं। यानी कि फ़नी बिस्तर पर लेटे हुए हैं और फिर उनको वहीं पर ही वो शुरू करती हैं छेड़खानी करते हुए कि देखो थक गए हैं, काम कर रहे हैं। भाई अब जब सारा जिम्मा आप लोगों ने ही लिया है अपने सर पर, बड़े बुजुर्ग बन करके बड़ों को पूछना ही नहीं है, तो फिर इस बात के लिए कि शिकायत किस चीज़ की, तो आपको तो करना ही पड़ेगा ना, फिर और कौन करेगा। और मैडम करती हैं अपना फेशियल, वो भी एनिवर्सरी वाले दिन ही कहती हैं कि आज हमारी एनिवर्सरी है और मैं कर लेती हूँ फेशियल, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं। उसके बाद जाती हैं मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक और इनकी दौड़ कहाँ तक, यस इनकी डॉटर खाला तक। अगले सीन में दिखाती हैं कि डॉटर खाला के घर पहुंच गई हैं वहाँ पर और फाइनली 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 हमें देखने के लिए मिली है इनकी फुप्पी, जो कि आज जो इन्होंने दिखाया है वो सबसे बड़ी फुप्पी है जो आज तक इन्होंने कभी नहीं दिखाई थी। उनसे उन्होंने फाइनली मिलवाया, जो कि ये बोल भी रही थी कि मैं एक साल बाद तुम्हें मिली हूँ। और यहाँ पर बेमतलब की शिकायत करते हुए नज़र आए कि आप लोग मुंबई आते ही नहीं हैं, आप बुलाते नहीं हैं ना, तभी तो वो मुंबई आते नहीं हैं। आज वो फाइनली वो वाली फुप्पी भी देखने के लिए मिली जो आज तक कभी देखने के लिए नहीं मिली थी। और हाँ यस, जैसे कि हमने पिछली बार सवाल उठाए थे कि अगर खालाओं के लिए कपड़े बन रहे हैं, नानी के लिए कपड़े बन रहे हैं, अपनी सास के लिए कपड़े बन रहे हैं, सबके लिए इन्होंने कपड़े बनाए हैं, तो फुप्पियों के लिए क्यों नहीं बनाए। तो फाइनली वो फुप्पियों को कपड़े दिलवाने के लिए ले जाती हैं, जिसमें से हमें सिर्फ एक ही फुप्पी नज़र आती हैं। अब वो कपड़े रेडीमेड थे या स्टिच थे वो पता नहीं हमें कि वो जो है बाद में स्टिच करवाएंगी, क्योंकि बा-, बाकियों के तो सबके पहले ही बन गए थे, तो पहले ला के दे दिए होते और वो सिलवा कर पहन ली होती, जब पता तो था कि वो आने वाली ही हैं या फिर आएंगी ही। और भाई एक बात बताइए, क्या आप लोगों को नहीं पता होगा आपकी फुप्पी या बुआ जो भी आप कहते हो, हमारे व्यूअर्स से पूछ रही हूँ मैं, क्या आपको नहीं पता कि आपकी बुआ या फुप्पी कहाँ पर रहती हैं? हमारी डब्बा मैडम को यही नहीं पता कि हमारी फुप्पी जो है वो कहाँ से आई हैं। और अम्मी का कितना प्यार उड़ल उड़ल के आ रहा था कि ये हमारी सबसे छोटी ननंद हैं। अभी कभी सबसे छोटी ननंद को अपने घर पर बुलाओ, प्यार मोहब्बत दिखाओ, कभी अपने घर में रखकर आओ तवज्जो करके तो दिखाइए उनको। अब भाई सात बजे तो वेन्यू पे जाना है, चार बज रहे हैं, तीन घंटे हैं, तो तीन घंटे में हमें फुप्पियों को कपड़े भी दिलवाने हैं। तो ये एंड टाइम पे काम हो रहा है। ये मुझे ऐसा लग रहा है जैसे अचानक से इनका दिमाग चला है, या फिर हो सकता है भाई हमारी video उन तक पहुंच गई हो या उनके subscriber ने उनको इस चीज़ के लिए टॉन्ट किया हो। एक और मामू की छोटी सी बच्ची हमें दिखाई दी, जो कि उसको भी एंड टाइम पर ही कपड़े दिलवाने के लिए गए। देखिए बच्ची के लिए तो चल जाते हैं क्योंकि उनके तो रेडीमेड ही होते हैं, लाइए और पहने, लेकिन ब-, कई बार बड़ों को समझ में नहीं आते हैं और जब एज हो जाती है थोड़ी सी तो वो उसमें वो फिटिंग वाले कपड़े जो है या फिर ये कह लो रेडीमेड वाले जो कपड़े होते हैं वो उनको समझ से परे होते हैं। नॉर्मली क्या है वो अपना उनको स्टिच करवा कर ही पहने जाते हैं। सो एंड टाइम पर ये सारे काम करना भाई मुझे तो समझ में उनका नहीं आया। हालांकि उस बच्ची को कपड़े दिलवाए हैं, आए हुए दो से तीन दिन हो गए, लेकिन एनिवर्सरी वाले दिन खास उस बच्ची को कपड़े दिलवाने के लिए जाया जा रहा है। चलो भाई कपड़े तो दिला दिए, तो अब अम्मी को दिखाना भी और बाकी अपने जो व्यूवर्स हैं उनको भी दिखाना भी तो ज़रूरी है ना, क्योंकि यही तो कंटेंट है। अम्मी देखो ये इनके कपड़े, कह रही हाँ इतने बड़े सूट केस में। और यहाँ देखो अम्मी का प्यार, जो भी कुछ कहोगे आप, कह रही हैं हमें रानी कलर की चप्पल दिला दो, पर्स लेके वो ऑलरेडी रेडी हैं, उनको पता था कि अब ये आएगी और मैं इसको कहूँगी तो ये मुझे लेके जाएंगी। तो वो कहती हैं लोग मैचिंग पर्स लेते हैं, अम्मी मैचिंग चप्पलें मांग रही हैं, जूती मांग रही हैं। बेटी की एनिवर्सरी पाई है, बेटी इतनी बिजी है, बेटी काम में यहाँ वहाँ भागती दौड़ती नज़र आ रही है, उतने पर भी अम्मी को अपनी मैचिंग जूती याद रही और कहती हैं कि नहीं मुझे मैचिंग जूती दिलाओ, हमें अच्छी नहीं लग रही, हमें रानी कलर का सूट है, हम रानी कलर की जूती पहनेंगे। वाह भाई अम्मी आप भी बुरी कमाल है, मतलब इस उम्र में भी आपका फैशन में कमी नहीं आई है बिल्कुल भी। बनने संवरने का और फैशन करने का तो बेटी का टाइम है, उसकी पहली एनिवर्सरी है और आप तो उसी से कंपटीशन कर रहे हो। और फाइनली हमें वो शब्द सुनने के लिए मिलते हैं कि हम आ रहे हैं, अभी हम जा रहे हैं फ़िज़ा फ़िहान के दादा दादी के यहाँ पे, और दादा दादी के यहाँ अगर पहुँच जाती हैं। भाई मुझे एक बात समझ में नहीं आई, अगर आपको समझ में आए तो प्लीज़ बताइएगा, जो कि मेरी जानकारी में है उनके दादा एक्सपायर हुए थे तो उनकी जो दादी है वो डेफिनेटली इद्दत में होंगी, उस टाइम पर उनको शूट कर कर इतनी दुनिया के सामने दिखाने का क्या मतलब था। ये जो टाइम होता है ना, ये एक्स्ट्रा पर्दे का टाइम होता है। चार महीने दस दिन की इद्दत होती है और अभी उनको इतना टाइम हुआ नहीं है, इनको इतनी भी सेंस नहीं है कि मैं कैमरा लेके हर जगह नहीं जाऊं और मैं कैमरा लेकर जो है उनको शूट ना करूं। आपको शूट करना था ना, आप मिट्ठू को शूट कर लेती, तोते को शूट कर लेती, अपनी खाला को शूट कर लेती, अपनी अम्मी को शूट कर लेती, उनको चप्पलें दिला लेती, लेकिन उन बेचारी को ऐसे टाइम पर जो वो पर्दे में है या वो इद्दत कर रही हैं तो उनको इस तरह से शूट करने का क्या मतलब था, सरेआम उनको बेपर्दा करने का। ये ब-, डब्बा मैडम बहुत ही ज़्यादा बेशरम है, क्योंकि जितना मेरी जानकारी में है या मैं एज अ मुस्लिम मुझे इतना जानकारी है, मेरे दादा एक्सपायर हुए थे तो मेरी दादी ने भी की थी, कोई भी एज की लेडी हो अगर उसके हस्बैंड एक्सपायर होते हैं तो उनको लाजमी है, उन पर फ़र्ज़ है अपनी शौहर के लिए इद्दत को पूरा करना, यानी कि चार महीने दस दिन वो इतने ज़्यादा पर्दे में रहते हैं कि सिर्फ उनके बेटे, बाप और उनके भाई बस उनके सामने ही वो पर्दा खोल सकती हैं, उनके सामने ही वो आ सकती हैं। वो दिन में, दिन की रोशनी में बाहर नहीं जा सकती, घर की चार दीवारी में रहती हैं, अल्लाह अल्लाह करती है, पांचों टाइम की नमाज़ पढ़ती हैं, कलाम पाक पढ़ती हैं, दुआएं करती हैं और वो चार महीने दस दिन इद्दत में रहती हैं। तो इनको बिल्कुल शर्म नहीं आई उनको इस तरह से बेपर्दाई करते हुए। अरे एनिवर्सरी तुम्हारी है ना, तो तुम ये तो देखो अपनी खुशी में तुम इतनी पागल हो जाओगी कि तुम ये भी नहीं देखोगे किसके साथ क्या शूट कर रहे हो, क्या कर रहे हो। और वहाँ ये हरकतें करके उसके बाद वापस आ जाती हैं घर पर और आकर दिखाती हैं कि ये वही ड्रेस है जो आलिया दीबा के यहाँ से हमारे, हमारे लिए आई थी और हम ये पहनेंगे। और फ़नी वहाँ पर रेडी हो रहे हैं और फाइनली फ़नी रेडी हो जाते हैं, जो कि एक धेले का भी वो ड्रेस मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। अब इनकी चॉइस है तो भाई ये क्या ही कह सकते हैं।
बिल्कुल वो अजीब लग रहा था। उससे ज़्यादा अच्छा तो वो कोई भी नॉर्मल कुर्ता पजामा भी पहन लेते ना तो भी ऐसा ही जचता जैसा वो डिज़ाइनर ड्रेस उनके ऊपर वो जच रहा था। और उसके बाद वो रेडी होने के लिए शुरू हो जाती हैं। जिन बातों पे आप खड़े ना उतरो उन बातों को तो बोलना ही बेकार है। तो मैडम ने क्या कहा था, मैं हल्का फुल्का सा थोड़ा सा मेकअप रख लेती हूँ, आई लैशेज रख लेती हूँ, क्योंकि मेकअप मुझे बहुत ज़्यादा करना नहीं है, क्योंकि मुझे ज़्यादा मेकअप पसंद नहीं है और मैं जो है बस हल्का फुल्का सा खुद से ही कर लूँगी। जब ये सामान पैक कर रहे थे आप तब उनका व्लॉग वापस से जाकर देखिएगा, ऐसे बोल रही थी। और अब वहाँ तीन तीन आर्टिस्ट खड़े हुए हैं इनका मेकअप करने के लिए। और भाई क्या मेकअप किया था, इतना कोटिंग कर दिया था, क्योंकि इनके ऊपर ना मेकअप बिल्कुल जचता ही नहीं है, क्योंकि ये सिंपल लुक में ही ज़्यादा बेहतर लगती हैं। बहुत ज़्यादा एक्सेस मेकअप में इनका अजीब सा ही फेस हो जाता है। जैसे कि आपने देखा था ना, वो ब्राइडल लुक कराया था और उसमें आज भी वो फ़ोटोज़ वायरल हो रहे हैं जिसमें वो बिल्कुल एनाबेल जैसी लग रही थी। लोगों ने मीम्स बनाए हुए हैं इनका फ़ोटो लगाकर और एनाबेल का फ़ोटो लगाकर कि बिल्कुल सफ़ेद भूत जैसा बना दिया, जिसमें कि आंखें भी ढंग से नहीं चमक रही हैं। तो इतनी कोटिंग करनी भी बेकार है। जब आपका फेयर कलर है तो आपको बहुत ज़्यादा मेकअप की ज़रूरत नहीं है। आप तो बिना मेकअप के आप खुद ही कहती हो ना कि लोग कहते हैं कि मैं सामने से बहुत ज़्यादा खूबसूरत हूँ, मैं टीवी पे से भी ज़्यादा खूबसूरत लगती हूँ, तो आपको मेकअप की ज़रूरत नहीं थी। आप बस जैसा अपना लगाते हैं ना, हल्का फुल्का सा टिंट लगा लो, लाइनर लगा लो, लैशेज लगा लो, तो भी आप अच्छी लग सकती थी, बजाय इसके कि इतना एक्सेस मेकअप करने का। ठीक है भाई, सबके शौक होते हैं कि फर्स्ट एनिवर्सरी है, अच्छे से सजे धजे, पर एक लिमिट में ही अच्छा लगता है। एक्स्ट्रा कोट लगने से वो बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है। अब आ जाते हैं इनकी ड्रेस पर। अच्छा, ड्रेस के देखिए मैं बताती हूँ, मेरा पर्सनल ओपिनियन थोड़ी सी ये है कि ठीक है, जिनकी नई शादी होती है, साल भर हो या दूसरी एनिवर्सरी हो या फर्स्ट एनिवर्सरी हो, तो जो रेड कलर होता है ना, एक तो वो प्यार का प्रतीक होता है, दूसरा रेड कलर नई नई शादीशुदा हो लेडीज़ को, लेडीज़ हों, लड़कियाँ हों, जो भी हों, उनके ऊपर अच्छा लगता है। तो मैं कलर के ऊपर कुछ नहीं कहूँगी। हाँ, अगर तीन चार साल हो जाते हैं शादी कर, उसके बाद आप इस तरह से हैवी और इस तरह से लाल ड्रेस बिल्कुल प्योर रेड कलर पहनो तो वो थोड़ा ऑकवर्ड लग सकता है। लेकिन नया पहली एनिवर्सरी मना रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो मेरे लिए वो ओके है। और वो ड्रेस भी बस अब कहो कि वो उसकी ड्रेस की जो फिटिंग प्रॉपर नहीं आई थी, बाकी ड्रेस में कोई कमी नहीं थी, पहनने का तरीका ही इनका थोड़ा सा ऐसा था कि वो बॉडी में फिटेड नहीं था। अगर थोड़ी सी बॉडी शेप में होती तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छी और भी ज़्यादा लग सकती थी। अब मेकअप की ही बात देख लो, वो जो बच्चियाँ हैं, जो टीनेज बच्चियाँ हैं, जिनको बिल्कुल हल्का लाइट मेकअप करना चाहिए था, उन पे इतना भर भर के थोप थोप के मेकअप कर दिया है कि वो अपनी एज से बड़ी लिख रही दिख रही हैं और बहुत ही अजीब ऑकवर्ड लग रहा है। लड़कियों को तो जितना अच्छा हो सके ना, अगर वो आप सिर्फ एक कोई भी बीबी क्रीम लगा के, टिंट लगा कर भी आप ये सब कर सकते थे, लेकिन आपने शादी की तरह से पूरी तरह से जो है इतना डबल कोटेड करके मेकअप करा दिया कि दोनों बच्चियां बिल्कुल अजीब हो गई, पहचानने में भी नहीं आती। और फ्रैंकली बोलूँ तो जो तीनों लड़कियां थी ना, उनमें मुझे सबसे अच्छी जो लग रही थी ना, वो सहर लग रही थी, वो बहुत प्यारी लग रही थी। फ़िज़ा का जो ओरिजिनल कलर है ना, उससे कई टोन लाइटर उसको जो है फाउंडेशन लगा दिया है, वो इतना ज़्यादा उसको लाइट कर दिया है कि बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड लग रहा था।
जो सा फारा थी, फारा का फिर भी थोड़ा सा थोड़ा ठीक लग रहा था, लेकिन था तो उसके भी एक्स्ट्रा ही। लेकिन सबसे प्यारी जो लग रही थी ना वो सहर लग रही थी। फाइनली रेडी हो जाती हैं हिजाब लगा के, दुपट्टा लगा के। मैं अगर उनको जो है टेन में से अगर मार्क्स दूंगी तो मैं यहाँ पर उनको सिक्स मार्क्स दूंगी। किस लिए दूंगी वो भी, क्योंकि एक्स्ट्रा कोटिंग होने की वजह से। और ड्रेस जो है, ड्रेस अच्छी है लेकिन वो ड्रेस जो है ना फिटेड नहीं थी, तो बहुत ही अजीब उनमें ऐसा लग रहा था। बहुत सारे मेरे जो subscriber थे, जब मैंने फ़ोटो फ़ोटो शेयर किया था ना, तो बहुत सारे subscriber ने ये आंकड़े लगाए थे कि she is pregnant, क्या ये प्रेग्नेंट है? क्योंकि जो फ्रंट स्लिट वाले जो कपड़े होते हैं ना, जब आपकी टमी या थोड़ा सा आप जो है हैवी वेट थोड़ा सा गेन कर लें तो वो अवॉइड ही करने चाहिए, क्योंकि उससे ना वो बहुत ही अजीब सी शेप आ जाती है। सो, वैसे तो ये और भी कपड़े पहनती हैं तो उसमें तो ये नहीं लगती हैं, लेकिन ये इस तरह के एक तो हैवी ड्रेस था, एक दूसरा फिटेड नहीं था, सो इस वजह से वो थोड़ा सा और भी ज़्यादा ऑकवर्ड लग रहा था। अब भाई देखिए, जब इनका व्लॉग ही वो पच्चीस छब्बीस मिनट का आया है, सो हमारा जो रिएक्शन है वो भी छोटा कैसे हो सकता है, लेकिन हम इसको दो पार्ट में अपलोड करेंगे। सो ये पार्ट मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा और नेक्स्ट पार्ट देखना बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। मिलती हूँ एक और video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।